हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? I hope ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आज मैं आपके लिए एक न्यू wangxian फैन फिक्शन लेके आई हूँ, जो कि किसी और ने नहीं बल्कि मैंने बस आते हुए दिमाग की खिचड़ी पका के सोची है। और इसका नाम क्या है? I don't want a guess. और ये एक बहुत ही क्यूट सी, थोड़ी सी रोमांटिक, थोड़ी सी इमोशनल और बहुत फनी सी लाइवली लाइट हार्टेड कॉमेडी वाली स्टोरी होने वाली है। आई होप आप लोगों को अच्छी लगे। और दिन को जो भी मैंने ब्लेंडर मारे हैं आई होप आप उससे इग्नोर कर दोगे। और आज इसका फर्स्ट पार्ट है और इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि कल इसका पार्ट नहीं आएगा, बल्कि आप इसका नेक्स्ट पार्ट परसों आएगा और कल हम माय लव इज डॉन का फर्स्ट पार्ट शेयर करेंगे। तो चलिए हम चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। तो हम सबसे पहले देखते हैं लैन हाउस की तरफ, जहाँ पे हमारा लैन सैन अपनी फैमिली यानी कि अपने माँ बाप और अपनी छोटी बहन के साथ रहता है। और वो किसी बात पे बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा गुस्सा था और उसने तो ऐसे नाक ही चढ़ा रखी थी। और उसके पापा बोल रहे थे, आखिर तुम्हें क्या ही प्रॉब्लम है लैनसैन, तुम क्यों नहीं जा सकते? पापा मैं उस सुशी को लेने बिल्कुल भी नहीं जाऊंगा। सुना आपने? सुशी नहीं भैया, वूशी। हाँ वही। उसकी सात साल की सियानी सी बहन ने एकदम जैसे उसे करेक्ट किया था। हाँ वही वही तो मैं कह रहा हूँ कि मैं उस सुशी आई मीन वूशी को लेने बिल्कुल भी नहीं जाऊँगा। और तुम जानती हो, तुम जानती हो लियाना, वो कितना ज़्यादा कितना ही ज़्यादा इरिटेटिंग था। मैं कैसे जानूंगी, मुझे क्या पता भैया। वो लियाना की तरफ देख रहा था जो एकदम से आप उसकी तरफ देख के बोल रही थी, हाँ तुम कैसे जानोगी, तुम तो तब दुनिया में आई भी नहीं थी ना जब वो इरिटेटिंग सा लड़का यहाँ आया था। तुम जानती हो वो कितना ही कितना ही ज़्यादा इरिटेट करता है, वो तो बहुत ही ज़्यादा बहुत ज़्यादा ही बुरा है। और मैं तो उसके साथ एक पल नहीं गुजार सकता। और मॉम डैड पता नहीं क्या ही सोचते हैं और क्या ही करते हैं। लेकिन भैया आपको जाना तो पड़ेगा ना, आखिर वो हमारे फैमिली फ्रेंड हैं और वो उनका बेटा है। मैं नहीं जा रहा, मैं नहीं जाऊंगा। उसके पापा ने कहा, देखो जैन, मैंने तुम्हें बोल दिया तुमने जाना है तो मतलब तुमने जाना है। और हाँ जल्दी जल्दी जाओ, देखो उसकी फ़्लाइट आने का टाइम हो गया है। और अभी मेरी वही से बात हुई थी, उन्होंने वुशी के पापा का नाम लिया और वो बार बार यही कह रहे थे कि वुशी को अकेले बहुत ज़्यादा ही डर लगता है, इसीलिए जैन को भेजो ताकि वो जल्दी से उसे ले आए। और तुम अभी तक बहस ही किए जा रहे हो, क्यों नहीं जा रहे तुम? पापा मैं उसको लेने नहीं जाऊँगा, आप खुद क्यों नहीं ले आते? हाँ मैं नहीं जा सकता क्योंकि मुझे जॉब पे जाना है, तुम फ्री हो तो तुम ले आओ। सुना तुमने? और अब मैं मज़ीद कोई आर्ग्यू नहीं करना चाहता। उसके पापा एकदम से चले गए और उसने अपनी मामा की तरफ देखा, शायद वही उसकी कुछ हेल्प कर दे। मैं मैं क्या कर सकती हूँ, जो तुम्हारे पापा कह रहे हैं करो।
और अब मामा भी जा चुकी थी किचन की तरफ और अब उसने अपनी छोटी बहन की तरफ लियाना की तरफ देखा। लियाना कुछ करो ना, मैं क्या करूं भैया, अब वो गेस्ट है तो आपको लाना तो पड़ेगा और वैसे भी आप क्यों उससे इतना ज़्यादा इरिटेट होते हो। और आप उसे लैंडसैन ने बताया कि कैसे जब वो छः साल का था उसकी बर्थडे पर वुशी अपने माँ बाप के साथ आया था। वुशी जो कि उसके पापा के दोस्त का ही बेटा था और उसके पापा और उसके पापा यानी कि दोनों के पापा ही जो थे वो कॉलेज के ज़माने के दोस्त थे और उसकी मामा भी, और उनमें इतनी ज़्यादा पक्की दोस्ती थी, इतनी ज़्यादा पक्की दोस्ती थी कि वो तो दोस्तों से ज़्यादा जैसे बहन भाई थे। और वुशी तो जैसे उनके घर में आता जाता ही रहता था, जो कि ज़हन से सिर्फ दो साल ही छोटा था और वो कितना ही ज़्यादा नॉटी और कितना ही ज़्यादा इरिटेटिंग था। और कैसे उसने लैंडसैन की बर्थडे जो कि सिक्स्थ बर्थडे थी उसमें उसके सारे केक ख़राब कर दिया था और कितना ज़्यादा शोर मचाया था और सारे पर्दों पे केक लगा दिया था। और लैंडसैन जो कि बेचारा सीरियस सा एकदम से सुलझा हुआ लड़का था, उसको तो जैसे उसकी हरकत कितनी बुरी लगी थी और वो तो उसे कितना ज़्यादा क्यूट सा बच्चा ही समझ के उसे दोस्ती करने वाला था, लेकिन उसकी हरकत ने उसे बता दिया कि ये तो बिल्कुल भी दोस्ती के काबिल नहीं है। और उसके बाद तो जैसे वूशी और उसके मामा पापा दोनों जर्मनी चले गए थे क्योंकि उसके पापा की जॉब की वजह से उसे जाना पड़ा था। और आज इतने सालों बाद उसके माँ बाप को जाने क्या ही सोची थी जो कि वो वूशी को यहाँ भेज रहे थे। और लैंडसैन तो बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रहा था। ओ नो, वो इस लड़के को कैसे हैंडल करेगा। वो जब छोटा सा था तब कितना ज़्यादा शरारती था और अब तो वो पूरे अठारह साल का हो चुका होगा, ज़रूर उसकी शरारतें भी उसके साथ ही बढ़ चुकी होंगी। हम्म लेकिन भैया हो भी तो सकता है ना कि वो आप समझदार हो क्या हो, सियाना हो क्या हो। हाँ कोई हर कोई तुम्हारी तरह तो नहीं ना होता मेरी प्यारी बहन। उसने लियाना के गाल छू के कहा हाँ वो तो है भैया, प्लीज़ आप चले जाओ, नहीं तो घर में एक नई जंग शुरू हो जाएगी। हम्म जाना ही पड़ेगा। और अब लैंडसैन चुप करके बाहर जा चुका था और अपना फ़ोन तो बाहर घर में ही छोड़ के जा चुका था। क्या था, ले जाता तो, लेकिन अब वो जल्दी से अपनी बाइक स्टार्ट करके एयरपोर्ट की तरफ जा रहा था क्योंकि उसे सुशी यानी कि वूशी को लेने जो जाना था, जो कि उनके घर आके रहने वाला था और वो यहाँ पे पढ़ने वाला था। और उसे समझ नहीं आ रही थी कि आखिर उसके माँ बाप को क्या जर्मनी में कोई स्कूल नहीं मिला जो उसे यहाँ पे भेज रहे हैं। पता नहीं क्या ही करते हैं लोग, क्या ही सोचते हैं। खैर वो चुपचाप जा रहा था और बहुत ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा ही उसको गुस्सा आ रहा था अपने माँ बाप पे, जिन्होंने बचपन में ही, हाँ जब वो छोटा सा था दो साल का, तभी उसकी और वूशी की शादी तय कर दी थी। और उसे तो वूशी से इतनी ज़्यादा इतनी ज़्यादा इतनी ही ज़्यादा कोई नफ़रत फील हो रही थी वो क्या ही बताता। और उसका तो दिल कर रहा था कि वो तो अपने माँ बाप को भी जेल में डलवा दे। पता नहीं कैसे ही माँ बाप थे उसके, कैसे माँ बाप थे।
लोग अपने बेटों की शादी लड़कियों से करवाते हैं और एक उसके माँ बाप थे जिन्होंने उसकी दो साल की उम्र में इंगेजमेंट कर दी थी, वो भी एक लड़के से। वो दुनिया के अनोखे माँ बाप थे जो अपने स्ट्रेट बेटे को गे बनाने पे तुले हुए थे। क्या ही होगा मेरी लाइफ का, क्या करूँगा मैं। और वो अब यही सोचते सोचते एयरपोर्ट की तरफ जा रहा था और फाइनली वो एयरपोर्ट पर पहुँच चुका था। और आपने सोचा हाँ क्या नाम था उसका, हाँ सुशी नहीं वूशी, हाँ वो पूरा नाम क्या था, हाँ वीवुशियान। चलो उसने उसके नाम का बोर्ड लिख के आप वो स्टैंड पे खड़ा हो गया था ताकि वो आए तो अपने नाम का बोर्ड देख ले। लेकिन कितनी देर गुजर गई, पूरा जहाज़ ही तो खाली हो चुका था और सारे पैसेंजर तो आ चुके थे, लेकिन वहाँ पे उस वूशी का तो नामो निशान नहीं था। अरे कहाँ क्या क्या वो आया ही नहीं होगा। उसने अपनी जेब से मोबाइल निकालना चाहा लेकिन मोबाइल तो था नहीं, निकालेगा कैसे। उफ, इस वूशी के चक्कर में तो मैं अपना फ़ोन भी घर ही भूल गया क्या, ये आया ही नहीं और इसकी मनहूसियत इससे पहले ही पहुंच गई। हाँ वो जाके एक बेंच पे बैठ चुका था और उसने देखा वहाँ पे एक लड़का ऊटी चढ़ाए अपने कानों में हैंड फ्री लगाए बड़े मज़े से मोबाइल ही चलाए जा रहा था और उसने मुंह पे मास्क लगा रखा था और वो बस पाँव चलाए जा रहा था। हूँ देखो कितने आराम से बैठा है, जैसे इसने तो कहीं आना जाना नहीं है। उसने लड़के की तरफ देख के सोचा और अब आहिस्ता आहिस्ता तो जैसे सब लोग ही जा चुके थे और वो लड़का वहीं पे बैठा हुआ था। और अब लैंडजैन ने उससे पूछा, ओए लड़के तुमने क्या घर नहीं जाना? लेकिन वो तो सुन ही नहीं रहा था, शायद उसने बहुत ज़्यादा हाई वॉल्यूम किया हुआ था फ़ोन का। और फिर उसने उसे कंधे से पकड़ के हिलाया, हे यू तुम सुन रहे हो कि नहीं, मैं तुमसे हूँ, तुमने घर नहीं जाना क्या, या कहीं फ़्लाइट तो मिस नहीं होगी तुम्हारी? उसने उस लड़के से पूछा और लड़के ने अब उसकी तरफ देखा था। हाँ अभी भी उसके मुंह पे मास्क था। ओ गॉश क्या खा रही हो तुम, तुम ऐसे कैसे मुझे टच कर सकती हो, कैसे कर सकती हो? उसने एकदम से बोला, अरे ये कौन सा बर्गर बच्चा था, मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, कहीं तुमने जाना है तो जाओ और नहीं तो घर चले जाओ। हाँ वो तो मैं जाऊँगा ना जब मुझे कोई लेने आएगा। और देखो किसी को परवाह ही नहीं है, मोम जैन ने बोला भी था कि मुझे आके ले जाओ, लेकिन लेकिन आ रहे रहे और वो पता नहीं कैसे बोले जा रहा था। हम देखो तो नए नए बर्गर बच्चे ऐसे ही बोलते हैं। अरे अगर इंग्लिश नहीं आती तो चलो जो आता है वही बोलो, लेकिन नहीं, उन्होंने तो अपनी ज़ुबान ख़राब करनी है। वांग जी को यानी कि लैंडजैन को तो कितने गुस्सा आ रहा था उस लड़के पे। अच्छा ये बताओ तुमने किधर जाना है, कौन लेने आने वाला तुम्हें? हाँ वो मुझे जैन लेने आने वाला था। कौन जैन? हाँ लैन जैन। क्या लैन जैन? हाँ लैन जैन लेने वाला था ना मुझे। और उसने अब लैन जैन की तरफ देखा, ओ मैं ही हूँ लैन जैन। अच्छा जैन तुम मुझे लेने आए थे तो चलो ना, लेके चलो ना, लेके क्यों नहीं जाते? उसने बोला हाँ तो तुम कौन हो वैसे? अरे मैं वुशी हूँ ना।
ओ अच्छा वूशी आई मीन व्यूशियान। ओ मुझे ये ओल्ड फैशन नाम बिल्कुल पसंद नहीं है, प्लीज़ कॉल मी शैन। तुम मुझे शैन कह सकते हो, लेकिन मैं तुम्हें शैन क्यों बोलूँ? अरे देखो ना शैन कितना ज़्यादा कूल है और मेरे सारे फ्रेंड्स मुझे शैन ही कह के बुलाते हैं और तुम तो इतना ओल्ड फैशन सा नाम ले रहे हो, प्लीज़ ये मत लो। और मुझे कोई भी वूशी या वुशियान नहीं कहता, सब मुझे शैन कहते हैं, please call me Shen. Okay Shen, अगर तुम्हारा हो गया हो तो हम चले। हाँ हाँ why not, चलो। और अभी तक उसने मास्क ही चढ़ा रखा था। और अब लैन जैन उस खड़ा हुआ और उसने शैन को चलने का इशारा किया, लेकिन ये क्या, उसके जो तीन चार बड़े बड़े बैग थे वो कौन उठाएगा, ये मेरा लगेज कौन उठाएगा? तो मैं अब तुम्हारा बैग और सामान भी उठा के लेके चलो। हाँ तो और क्या। अच्छा वो ऐसे करो, खोलने वाले अंकल को बुला लो, वो ले लेंगे। नो नो नो, मैं क्या करूँ, मैं किससे वो बुला के लाऊँ, मैं तो कभी एयरपोर्ट आया भी नहीं। लैन जैन को तो कितनी ज़्यादा टेंशन हो रही थी। It's okay, मैं मैनेज कर दूँगा। और इतने बहुत ही आराम से उस लंबे तिरंगे से स्मार्ट से लड़के ने, हाँ लेकिन जिसकी आंखें और चीक्स तो शायद बहुत ज़्यादा ही प्यारे से थे और लैन देख सकता था उसके चीक्स जो कि उसके मास्क में से थोड़े थोड़े नज़र आ रहे थे। हाँ ये तो थोड़ा गोलू मोलू सा लग रहा था, लेकिन वैसे वो स्मार्ट ही था। और फिर उसने बड़े आराम से अपने चारों बैग ऐसे घसीटना शुरू कर दिए और थोड़ी दूर आके उसने कहा, हे टैक्सी वाले अंकल प्लीज़ ये मेरा लगेज ले चलो और मैं किसे जाऊँगा। उसने लैन की तरफ देखा, हाँ तुम बाइक पे आ जाओ। और फिर उसने टैक्सी वाले को पैसे दे दिए और वूशी का सामान टैक्सी पे लाद किया, वो साथ साथ उसे बाइक पे लेके आ रहा था। ओ नो, कितना ज़्यादा पोल्यूशन है इस कंट्री में। उसने एकदम से बोला, हाँ हाँ तुम तो जैसे जन्नत से ही आए हो। वो बोला कुछ नहीं, बस सोचा जा रहा था। जी नहीं, हमारी कंट्री बहुत अच्छी है और बहुत ज़्यादा ही क्लीन है और तुम्हारी जर्मनी से तो बहुत ज़्यादा ही अच्छी है। समझ आए तुम्हें? खबरदार जो तुमने मेरी कंट्री के बारे में कुछ बोला, मैं बहुत ज़्यादा पैट्रियट हूँ। Okay okay San, I am sorry, मैं ऐसा कुछ भी नहीं बोलूँगा। ओके फाइन, चलो अब। और अब वो इसी तरह बीस मिनट गुजरने के बाद वो घर आ चुके थे। जैन यानी कि लैन जैन अपने फियांसे यानी कि शैन को लेके आ चुका था और जैसे ही उन्होंने डोर के ऊपर नॉक किया, उसके मामा पापा तो एकदम से जैसे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होके आगे आ चुके थे। और उसने अपने पापा की तरफ देखा, क्या बोला था उन्होंने कि उन्होंने तो ऑफिस में जाना है, उन्हें बड़ा ज़रूरी काम है, लेकिन ये क्या, वो तो कितने मज़े से ऐसे पूरे बत्तीस के बत्तीस दांत निकाले बस शैन की तरफ देखे जा रहे थे। ओ मेरा बेबी आ गया, कैसे हो तुम? ओ हेलो अंकल, कैसे हो आप? और शैन तो जैसे आगे बढ़ के एकदम से उनसे लिपट ही गया था।
और कुछ यही हाल तो लैनसैन के मामा का था। अरे वो उस पर कैसे सदके पारी जा रहे थे और उनको तो जैसे भूल ही गया था कि वो उनका बेटा नहीं है, बल्कि लैनसैन उनका बेटा है। और अब वो चुप करके खड़ा ही हुआ था अपने माँ बाप की ऐसे बदलती हुई टीम को देख रहा था। और फिर लियाना भी आ गई और लियाना ने देखा कि उसके माँ बाप कैसे उस आने वाले लड़के की तरफ कितना ही ज़्यादा प्यार निछावर कर रहे हैं। तो उसने भी उस लड़के की तरफ देखा। हेलो ब्रदर, मैं लियाना हूँ। Oh hello baby, you are so cute. और उसने एकदम से उसके गाल छुए। और फिर लियाना तो थी लड़की ना, वो अपनी हाथ तारीफ सुन के क्यों ना खुश होती। ओह आप भी बहुत क्यूट हो, शायद मैं कह सकती, लेकिन मैं तो आपको देख नहीं सकती। क्यों नहीं देख सकती, देखो ना मैं भी बहुत ज़्यादा क्यूट हूँ सच में। तो मैं कैसे देखूँ, आपने तो मास्क लगा रखा है। ओह you know pollution बहुत ज़्यादा है ना, इसलिए उसने एकदम से मास्क हटाया और अब लैनसैन उसको देख रहा था। हाँ वो कभी कभी उससे कॉल पे बात करता था क्योंकि वो फैमिली फ्रेंड जो थे, लेकिन उसने कभी उसकी शक्ल नहीं देखी और वैसे भी उसकी शक्ल देखना चाहता ही कौन था। और अब लैनसैन उसकी तरफ देख रहा था, वो कितना ही ज़्यादा क्यूट था और वो स्माइली से फेस वाला बिल्कुल प्यारा सा लड़का था जो कि बहुत ज़्यादा हैप्पी हैप्पी था, जो कि अभी भी स्माइल कर रहा था और उसके चब्बी चीक्स उसे और भी ज़्यादा क्यूट बना रहे थे और उसकी आंखें कितनी ज़्यादा प्यारी थी लैनसैन। और फिर उसके दिमाग ने कहा, ये क्या कर रहे हो तुम घामड़, ये कौन है, ये वही इरिटेटिंग सा लड़का है, तुम्हें याद है ना, इसकी प्यारी शक्ल के ऊपर बिल्कुल मत जाना, ये वही है जो तुम्हारे बचपन का बर्थडे ख़राब करके गया था और अब आने वाले तुम्हारे ना जाने कितने बर्थडे ख़राब करने वाला है और शायद तुम्हारी पूरी ज़िंदगी। उसने गुस्से से सोचा, दांत पीसे। हाँ क्या हुआ खगा, क्या आपके दांतों में कोई प्रॉब्लम हो गया है, क्या पेन हो रहा है, आप एकदम से ऐसे मुंह क्यों बना रहे? नहीं मेरे दांतों को कुछ भी नहीं हुआ और मैं अपने रूम में जा रहा हूँ, तुम बैठो और हाँ एंजॉय करो। ओह thanks काका, you are so cute और सो स्वीट हो, आप तो बहुत अच्छे हो। उसने बोला हम्म। और अब लैनसैन को और भी गुस्सा आ रहा था। अरे ये कितना ही ज़्यादा पागल है, बेवकूफ़ है, जो अपने फियांसी को कैसे काका कह रहा। चलो अच्छा है, मुझे काका ही बोलो, भाई बना लो, कुछ बना लो, लेकिन मैं शादी तो तुमसे नहीं करूँगा। अरे मैं कोई के थोड़ी हूँ जो मैं एक लड़के से शादी करूँगा, पता नहीं मेरे बाप आपको क्या ही सोची थी। खैर वो मज़ीद अब कुछ भी सोचना नहीं चाहता था। वो एकदम से अपने प्यारे वाले फेवरेट अपने रूम में आ चुका था। उसका बड़ा सा कमरा जहाँ पे उसने सारी चीज़ें कितने अच्छे तरीके से सेट की हुई थी, एकदम सलीके से, कोई चीज़ एक इंच भी इधर से उधर होती थी तो उसे अच्छा नहीं लगता था। वो बहुत ज़्यादा ही अपनी चीज़ों को संभाल के रखने वाला लड़का था।
और उसने अपने बेड की तरफ देखा, हाँ मेरा प्यारा बेड मुझे याद कर रहा होगा, और जाके वो उसके ऊपर लेट गया। लेकिन ये खुशी अभी बस थोड़ी देर की थी, क्योंकि अचानक से रूम का दरवाज़ा फिर से धड़ाम से खुला और अब वूशी यानी कि शैन जो कि था अपने चारों बैग लिए एकदम से उसके रूम में आ गया था और उसने बैग वहीं छोड़े और वो भी एकदम से उसके साथ ही बेड पे आके जैसे गिर चुका था और वो ऐसे उल्टा मुंह किए उल्टा ही लेट के एकदम से जैसे सो चुका था। ये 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 क्या है? जैन तो जैसे एकदम से उठ बैठा था, ये मेरे पास क्यों आ गया है? और उसने उसको हटाने की कोशिश की, लेकिन वो तो जैसे सदियों का ही सोया हुआ था, उठ ही नहीं रहा था। ये इतनी जल्दी इतनी गहरी नींद में कैसे चला गया? और उसने देखा उसका सामान तो वैसे ही पड़ा हुआ था और हाँ वो तो जूतों समेत उसके बेड पे गिर चुका था। ये क्या चीज़ है? तो इसने अपना काम शुरू कर दिया मुझे इरिटेट करने का। और अब वो उठ के बाहर गया। उसने अपनी सोई सोई आंखें मलते हुए कहा, मॉम डैड ये क्या है? ये मेरे रूम में क्या कर रहा है? इसको अलग रूम में रखो ना, गेस्ट रूम में रखो, कहीं भी रखो। ये यहाँ पे क्या कर रहा है? इसको बताया नहीं आपने ये मेरा रूम है। हाँ तो वो तुम्हारे साथ तुम्हारे रूम में रहेगा, लेकिन वो क्यों मेरे साथ मेरे रूम में रहेगा? मैं क्या उसका हस्बैंड हूँ? हाँ तो होने वाले हस्बैंड तो हूँ। डैड ये आप कुछ ज़्यादा ही बोल्ड नहीं हो रहे क्या? अरे इसमें बोल्ड होने वाली क्या बात है, वो तो मासूम सा बच्चा है, उसे क्या पता, और उसे तो कुछ पता भी नहीं है कि तुम उसके फियांसे हो। वो तो हमने सोचा था कि तुम्हारे साथ रहेगा ताकि तुम दोनों की अंडरस्टैंडिंग हो जाए, और वैसे भी जिस तरह के तुम हो वो तुम्हारे अंदर तो फीलिंग्स नाम की कोई चीज़ नहीं है, तो तुमसे उसे क्या ही खतरा होगा, इसलिए तुम उसे अपने साथ रखोगे। और हाँ कल से तुम उसे अपने साथ लेके कॉलेज भी जाया करोगे। व्हाट? हाँ तो और क्या, वो तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और तुम्हारे साथ ही कॉलेज जाया करेगा। और हाँ उसका कॉलेज में ख्याल रखना, कोई इसे तंग नहीं करना चाहिए, समझे? वो छोटा सा बच्चा है, ऐसे ही डर जाएगा, और कोई भी उसको तंग करे ना तो तुमने अच्छे से उसकी क्लास लेनी है, समझे तुम? वो तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि तुम उसको प्रोटेक्ट करो, समझे? डैड वो इतना भी छोटा नहीं है, देखिए उसकी हाइट कितनी बड़ी है। हाँ तो वो हाइट से ही बड़ा है, वैसे तो बेचारा छोटा सा मासूम बच्चा ही है, तुम्हें क्या पता वो कितना ज़्यादा मासूम है। हाँ बहुत ही ज़्यादा मासूम होगा, लेकिन मैं उसे अपने साथ कॉलेज नहीं लेके जाने वाला। लेके तो तुम जाओगे बच्चू। और अब वो चुप ही खा गया, अपने बाप के आगे हर वो कितनी ज़ुबान चला सकता था। और फिर अब वो फिर से लियाना की तरफ देख रहा था। वैसे डैड आपने भैया के साथ बहुत ही बुरा किया है। क्या बुरा किया मैंने तुम्हारे भाई के साथ? उसके डैड अब लियाना की तरफ देख रहे थे। हाँ तो आपने बुरा किया है ना, आपको पता है ना चाइल्ड मैरिजेस इलीगल होती हैं, और आपने भैया की दो साल की उम्र में, हाँ क्या दो साल की उम्र में, दो साल की उम्र में इंगेजमेंट ही की थी, कौन सी शादी कर दी थी? और वैसे भी तुम इतनी बड़ी बड़ी बातें मत किया करो। डैड क्या मैं इंसान नहीं हूँ? क्या मुझ में दिमाग नहीं है? आप क्या चाहते हो मैं ये इतना ज़्यादा जीनियस दिमाग लेके कब्र में चली जाऊँ उनको कीड़े को खिलाने के लिए? बिल्कुल भी नहीं, मैं इसको यूज़ करूँगी। और हाँ ज़ुबान क्यों होती है बोलने के लिए, तो मैं बोलूँगी।
बोल के लब आज़ाद है तेरे, कोई नहीं मुझे रोक सकता, समझे आप डैड? और उसके डैड अब अपनी सात साल की बेटी के सामने चुप हो गए थे। वो कितना ही ज़्यादा बोलती थी और बहुत ही बड़ी बड़ी बातें करती थी। वो दोनों बहन भाई ऐसे ही थे, एकदम से समझदार और सीरियस, लेकिन लियाना तो कुछ ज़्यादा ही दादी अम्मा बनती थी। और जैन को कितना ही ज़्यादा अच्छा लगा कि उसकी छोटी बहन ने उसके बाप की बोलती बंद करा दी थी। काश लियाना तो मेरी बड़ी बहन होती और तुम मुझे इस सुशी से बचा लेती। इट्स ओके ब्रदर, मुझे आने में थोड़ा लेट हो गया, लेकिन इसमें मेरा नहीं मॉम डैड का कसूर है। चलें कोई बात नहीं, मैं जैसे भी हो जितना भी हो आपको सुशी से प्रोटेक्ट करके रहूँगी, ये मेरा आपसे प्रॉमिस है। हाँ तुम बहुत अच्छी हो, आई लव यू मेरी प्यारी सिस्टर। लैन सैन ने आगे बढ़ के उसको हक किया। आई लव यू टू भैया, आप भी बहुत अच्छे हो, बहुत स्वीट हो। और इस सुशी को भी देख लेंगे, आखिर ये क्या चीज़ है। लेकिन अभी तो उसने कुछ भी नहीं किया। हाँ किया है ना, तुमने देखा उसने कैसे मेरे वाइट बेड शीट को ख़राब कर दिया। क्या? हाँ देखो वो तो जूतों समेत ही मेरे बेड पे लेटा हुआ था, कितना ज़्यादा गंदा है। हो नो भैया, आप उसके साथ सच में कैसे रहोगे? बस देख लो मेरी बहन, क्या ही मैं कर सकता हूँ। और अब वो रूम में गया, अब वो क्या ही करे, क्या अपनी गंदी बेडशीट को उतार रहे नहीं, अभी क्या ही कर सकते हैं। और फिर उसने सोचा अगर ये इसी तरह जूते पहन के सोता रहा तो ये ज़रूर मेरे बेड को और ज़्यादा गंदा कर देगा। और अब उसने बहुत ही ज़्यादा इरिटेट होते हुए उसके जूते उतार दिए। चलो आते ही इसकी खिदमतें भी करो। मेरी लाइफ कबाड़ा हो गई, बर्बाद हो गई, लुट गई, क्या ही मैं करूँ। उसने उसके जूते उतारे। अब वो आराम से बेड की दूसरी साइड पे एकदम से सिमट के सो चुका था और इसने बीच में दो तीन चार पिलो भी तो रख दिए थे, कहीं ऐसा ना हो ये लड़का इस तन्हाई का एक रूम में होने का और एक बेड पे होने का फ़ायदा उठा ले। वो ऐसा उसको नहीं करने देगा और ना ही उसको वो इजाज़त देगा कि वो कोई भी ऐसी वैसी हरकत करके ज़बरदस्ती उसके दिल में घुसने की कोशिश करे। अरे घर में घुस गया, कमरे में घुस गया, बेड पे आ गया, अब क्या दिल में भी घुसने देगा? नहीं, बिल्कुल नहीं। लैनजैन के दिल पे बहुत बड़ा ताला लगा हुआ है लड़के, जिसे तुम कभी नहीं खोल पाओगे, समझ गए तुम? उसने सोए हुए शैन की तरफ देख के सोचा और अब वो दूसरी तरफ मुंह करके सो ही चुका था। और इसके साथ ही हमारी स्टोरी का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट होता है। तो अगर आपको स्टोरी पसंद आए तो लाइक और comment करके मुझे ज़रूर बताना और कल माय लव इज डॉन का भी वेट करना, उसको भी सुनना। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लेना। और हाँ, आज आप लोगों को याद है कि हमारे प्यारे, आपके प्यारे गगा, मेरे प्यारे बाबू यानी कि शॉन शाह चैन, हाँ सही सुना आपने, वो शाओ चैन नहीं है बल्कि शॉन शाओ जॉन है, जॉन हाँ जिसके नाम में जान है। तो उनकी आज बर्थडे है तो आप सब उनको अच्छे से विश करना और बहुत सारी दुआएं देना कि वो हमेशा ऐसे खुश रहे और हमेशा ऐसे हमें खुश रखते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, अपने जान काका को विश कीजिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा और अल्लाह हाफिज़।